नमस्कार। झारखंड NMMSS अर्थात राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति 2021-22 के मेंटल एबिलिटी का यह पार्ट 6 वीडियो है। इससे पहले हमने पार्ट 1 से लेकर पार्ट 5 वीडियो तक प्रस्तुत किया था, जिसमें प्रश्न संख्या 1 से लेकर 75 तक के प्रश्न का हल प्रस्तुत किया था। आज इस कड़ी का यह अंतिम वीडियो है। इस वीडियो में हमने प्रश्न संख्या 76 से लेके 90 तक के प्रश्नों का हल प्रस्तुत किया है। तो आइए शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 76। सुनील 5 किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है, फिर वह बाएं मुड़कर 3 किलोमीटर चलता है, पुनः दाएं मुड़कर 5 किलोमीटर चलता है, तो वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है? देखिए, ये देखने से शब्दों में बड़ा ये टेढ़ा मेढ़ा नजर आता है, कॉम्प्लिकेटेड नजर आता है। इस तरह के प्रश्नों के लिए सबसे पहले हम जो दिशा वाला, दिशा सूचक जो चिन्ह होता है, जो एरो होता है, उसे हम पहले बना लेंगे। तो आ, ये इस तरह से हम बनाते हैं। ये ऊपर का हमेशा नॉर्थ होता है, आ, नीचे का साउथ होता है, और इस साइड ये ईस्ट और इस साइड वेस्ट। चलिए अब शुरू करते हैं। सुनील 5 किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। मान लीजिए सुनील का ये पोजीशन है, तो यहां से ये दक्षिण जाएगा, दक्षिण यानी नीचे की ओर, इस साइड में आएगा, इस साइड में कितना किलोमीटर जा रहा है? 5 किलोमीटर। देखिए, जब डायग्राम हम बना लेंगे तो बिल्कुल आसानी से बन जाएगा। अब वह दाएं मुड़कर 3 किलोमीटर चलता है, तो आप कल्पना करें कि ये यहां पर खड़ा है और इसका सिर इस साइड में है, नीचे की ओर, तो ये दाहिनी ओर, दाएं ओर मुड़कर 3 किलोमीटर चलता है। तो जब यहां पर होगा तो दाहिना किधर होगा? आप देखें, सोचे, ये इस साइड में दाहिना होगा, है ना? इधर बायां हो जाएगा, इधर दाहिना हो जाएगा।
तो यहाँ ये किस, कितना किलोमीटर जा रहा है? तीन किलोमीटर जा रहा है। अब इसका फेस इस साइड में है। अब क्या हो रहा है, ये पांच किलोमीटर पुनः दाएं जाता है, दाएं पांच किलोमीटर जाता है। अब इसका दायां किधर होगा? वो इस साइड में होगा, इस साइड में। तो इस साइड में कितना जा रहा है इधर? पांच किलोमीटर, पांच किलोमीटर, और यहां पर पहुंच गया। पांच किलोमीटर चलकर यहां पर पहुंच गया। तो वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है? तो प्रारंभिक स्थान इधर है, ये वाला था इसका, ये था आरंभिक या प्रारंभिक, ये आरंभिक स्थान था। अब इससे ये किस दिशा में है, ये देखिए यहां से आप तुलना कीजिए, ये पश्चिमी दिशा में है। तो ये हमारा आंसर हो गया पश्चिम। इस तरह के प्रश्नों में आप डायग्राम जरूर बनाएं, और डायग्राम बनाएंगे तो आप बिल्कुल आसानी से इसको हल कर पाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, ये क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है। यह भी दिशा वाला या डायरेक्शन वाला ही प्रश्न है। चलिए यहां भी हम पहले बना लेते हैं ये दिशा सूचक जो एरो होता है, ये, ये नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट। चलिए अब प्रश्न को हम एक एक करके पढ़ते हैं, थोड़ा थोड़ा करके टुकड़े में पढ़ना है इसको। एक व्यक्ति उत्तर दिशा की ओर 15 किलोमीटर चला। मान लीजिए उसका ये पोजीशन है, यहां पर बनाते हैं। मान लीजिए ये पोजीशन है, अभी वो व्यक्ति है तो यहां से वो उत्तर की ओर चल रहा है, तो उत्तर यानी इस साइड में जाएगा। और कितना किलोमीटर चल रहा है ये? 15 किलोमीटर। फिर पश्चिम की दिशा में, तो पश्चिम इस साइड है, 5 किलोमीटर चलता है, इधर आ गया 5 किलोमीटर। इसके बाद वो बाएं मुड़कर चलने लगा, तो बायां तो इस साइड होगा। अब अब इधर फेस आया तो इधर बायां होगा। आप थोड़ा सा कल्पना करके देख लीजिए कि जब इधर फेस होगा तो बायां किधर होगा। तो ये इस साइड बायां जा रहा है, बायां चलने लगा इस तरह से। फिर से पढ़ते हैं, एक व्यक्ति उत्तर की दिशा में 15 किलोमीटर चला, देखिए यहां से वो 15 किलोमीटर चला उत्तर, फिर पश्चिम की ओर 5 किलोमीटर चला, अब वो बाएं मुड़कर चलने लगा। बताएं अब वह किस दिशा की ओर जा रहा है। तो देखिए इस साइड जा रहा है, नीचे की ओर यहां दिख रहा है, तो यहां पर क्या है, ये कौन सी दिशा होती है, दक्षिण दिशा होती है। तो ये हमारा आ, ये दूसरा ऑप्शन सही है, दक्षिण दिशा।
क्वेश्चन नंबर 78, यह गणित का प्रश्न है जो यहां मेंटल एबिलिटी में दिया गया है। एक संख्या ऐसी है जिसमें यदि 4, 12 और 16 से भाग दें तो प्रत्येक दशा में 3 शेषफल रहता है। यदि वह संख्या 7 से पूर्णतः विभाजित हो तो वह संख्या निम्नलिखित में से कौन सी है? देखिए यहां दो दो शर्त दिया हुआ है। सबसे पहले तो यह है कि वो संख्या 4, 12, 16 से जब भाग देते हैं तो 3 शेषफल होगा। तो पहले हम वो संख्या निकालें जिसमें 4, 12, 16 से पूरा पूरा भाग लग जाए। तो वो संख्या कौन सी होगी? सबसे छोटी संख्या तो होगी उसका लस। तो ये 4, 12 और 16 का जो लस होगा, यानी एलसीएम, वो होगा 48। तो सबसे छोटी संख्या जो होगी जिसमें 4, 12, 16 से पूरा पूरा भाग लग जाए वो 48 है। अब यह कह रहा है कि वो जो संख्या होगी उसमें भाग देने के बाद 3 शेष बच जाता है, तो अर्थात वो संख्या क्या हो सकती है? तो पहली संभावना तो ये है कि वो संख्या 48 में 3 जोड़े तो ये हो जाएगी 51। लेकिन क्या 51 में 7 से भाग लगता है? ये दूसरा जो शर्त है, 7 से पूर्णतः विभाजित होती है, तो क्या 7 से इसमें भाग लगता है? नहीं। तब अब दूसरी संख्या देखते हैं, ये 48 को 2 से गुना कर देते हैं, 48 गुना 2 और प्लस 3, चूंकि उसमें 4, 12, 16 से भाग लगना च-, भाग, भाग लगने के बाद 3 शेष बचता है, तो ये 96 और 3 99 होता है। ये भी वैसी संख्या होती है जो ये शर्त पूरा करेगा, लेकिन 99 में 7 से भाग नहीं लगेगा, जो ये, अ, दूसरी वाला जो शर्त है। अब क्या करते हैं हम, 48 को 3 से गुना करते हैं और फिर 3 जोड़ देते हैं, क्योंकि शेषफल 3 रहना चाहिए। तो ये देखिए ये कितना हो जाएगा, 144 जोड़ 3 बराबर 147। ये एक सौ, एक सौ सैंतालीस भी इन दोनों शर्तों को पूरा करेगा, अर्थात ये 7 से भी विभाजित हो रहा है। तो हमारा जो आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर 4 होगा।
क्वेश्चन नंबर 79, यह है आनंद सूरज से लंबा है, सूरज अशोक से लंबा है तथा अशोक कोमल से लंबा है, तो सबसे लंबा कौन है? हाँ, तो इसे हम क्या करेंगे कि आ, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए, आनंद सूरज से लंबा है, हम ये साइन देते हैं बड़ा वाला, है ना, तो ये सूरज से हम इसको पढ़ सकते हैं इस तरह कि आनंद सूरज से लंबा है, सूरज अशोक से लंबा है, ये सूरज अशोक से लंबा है, अशोक कोमल से लंबा है, कोमल, ये अशोक कोमल से लंबा है। सबसे लंबा कौन है? यहां स्पष्ट दिख रहा है, जो सबसे दाहिनी ओर है यहां आनंद, तो ये हमारा आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 80, ये समय और काम चैप्टर से है। ए और बी एक साथ काम करते हुए किसी काम को 6 दिनों में पूरा करते हैं, जबकि केवल ए उसी काम को 9 दिनों में पूरा कर पाता है। बी अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा कर पाएगा? तो ये समय और काम से है, तो इसे हम इस तरह से हल कर सकते हैं। देखिए, ए और बी जब 6 दिन में पूरा काम करता है तो एक दिन में कितना काम करेगा? 1/6। और ए 9 दिन में पूरा काम करता है तो एक दिन में कितना काम करेगा? 1/9। तो अब बी का एक दिन का काम हम कैसे निकाल सकते हैं? ये 1/6 घटाओ 1/9, तो ये हो जाएगा 6 और 9 का एलसीएम निकालेंगे 18, और ये 3 घटाओ 2 यानी 1/18। अर्थात बी एक दिन में 1/18 काम करेगा। तो अगर हम इसे उलट दें तो हमें पता चल जाएगा कि पूरा काम वह कितने दिनों में करेगा। यहां पर स्पष्ट है, पूरा काम 18 दिनों में करेगा। जब इसे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन में ये होगा तो थोड़ा इसको विस्तार से लिखेंगे। ये हमने शॉर्टकट में बनाया है क्योंकि ये एमसीक्यू क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर 81, चलिए यहां भी छोटे और बड़े वाला संबंध बताना है। तो पहले जिस तरह से हमने इससे पूर्व के एक प्रश्न में किया था, ठीक वैसे ही यहां पर भी हम संकेत से सिंबल लगा के करेंगे। अर्चना सुषमा से बड़ी है, देखिए ये है अर्चना, सुषमा से बड़ी है, ये सुषमा। भारती अर्चना से बड़ी है, तो यहां हो जाएगा इस तरह से भारती, पर दुर्गा से छोटी है। इसे फिर से पढ़ते हैं, भारती अर्चना से बड़ी है पर दुर्गा से छोटी है, यानी ये। तो सबसे बड़ी कौन है? यहां स्पष्ट हमें दिख रहा है सबसे बड़ी कौन है यहां पर? दुर्गा है। अब अगला जो क्वेश्चन है 82 से 83, आ, इसे पढ़ते हैं। चार मित्र पवन, आकाश, अमृत और वरुण एक आयताकार टेबल के चारों ओर इस प्रकार बैठे हैं कि पवन अमृत के बाएं है, वरुण आकाश के दाएं है, वरुण और अमृत आमने सामने है, आकाश और अमृत आमने सामने नहीं है। ये चार शर्त दी हुई है। तो ये टेबल इस तरह से है, आयताकार है। चलिए इस तरह का टेबल है, ये आयताकार है। अब एक एक शर्त के अनुसार इसमें हम सेट करते हैं। पहला है पवन अमृत के बाएं है। अगर यहां अमृत है, ये ए एम हम अमृत को संकेत कर रहे हैं, तो इसके बाएं है पवन, ये, ये बायां होगा। वरुण आकाश के दाएं है, ये इसे अभी छोड़ देते हैं, इसका अगला पढ़ते हैं सी नंबर। वरुण और अमृत आमने सामने है, तो अमृत के सामने यहां पर वरुण होगा, वरुण। अब आ, ये बी पढ़ते हैं, वरुण आकाश के दाएं है, तो ये आकाश के दायां वरुण हो रहा है, बिल्कुल सही है, आकाश के बायां अमृत है और आकाश के दायां वरुण है। अब चौथा शर्त भी पढ़ते हैं, आकाश और अमृत आमने सामने नहीं है, ये तो सही है, यहां पर अमृत के सामने वरुण है, आकाश तो नहीं है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 82 का जवाब देंगे इसी के आधार पर।
आकाश निम्नलिखित में से किसके सामने बैठा है? तो आकाश किसके सामने बैठा है? पवन के सामने बैठा है। तो ये हमारा ऑप्शन टू सही है। 83 में देखते हैं, अमृत निम्नलिखित में से किन दोनों के बीच बैठा है? अमृत देखिए यहाँ पवन और आकाश के बीच बैठा है। तो ये हमारा हो जाएगा 83 का पहला ऑप्शन सही है। अब आगे चलते हैं। 84 से 85 में जो प्रश्न चिन्ह दिया गया है आ, उसमें क्या होगा ये बताना है। तो 84 देखिए, ये घन वाला प्रश्न है क्यूबिक रूट का। तो इसका बराबर क्या हो जाएगा, इसे हम लिख सकते हैं इस तरह से, cubic root of 125 into cubic root of 64। और ये हम जानते हैं क्यूबिक रूट ऑफ 125 होता है 5 और 64 का होता है 4, तो 5 4 जा 20 यानी 5 गुने 4 20। तो ये हमारा 84 का आंसर है, तीसरा नंबर ऑप्शन 20। क्वेश्चन नंबर 85 देखिए यहाँ एक त्रिभुज दिया हुआ है और इसके शीर्ष में तीन संख्याएं हैं, यहाँ 6, यहाँ 12, ये 18 और त्रिभुज के बीच में 2 है। फिर दूसरे त्रिभुज में शीर्ष में 8, 5, 17 और बीच में 5 है। तीसरे त्रिभुज में 9, 6, 21 और बीच में क्वेश्चन मार्क है। तो हमें बताना है कि क्वेश्चन मार्क में क्या होगा। तो अब हमें देखना होगा कि क्या रिलेशन है इसमें, कौन सा रूल फॉलो हो रहा है। तो थोड़ा दिमाग लगाएंगे तो हमें ये मिलेगा कि ये 18 और 6 अगर इसे हम जोड़ दें, 6 जोड़ 18 तो ये होता है 24, और इसे 12 दूनी 12 को 2 से गुना करते हैं तो ये भी होता है 24। एक रिलेशन हमें यहाँ पर मिल रहा है। अब दूसरे त्रिभुज में देखेंगे कि क्या इसमें भी यही रिलेशन है, स्टैंड कर रहा है या नहीं। तो यहाँ देखते हैं सत्रह, आठ जोड़ सत्रह तो ये होता है 25, और ये, ये शीर्ष में जो 5 है और ये बीच में 5 है, इसे अगर हम गुना करते हैं तो ये आता है 25। तो हम देख रहे हैं कि इसमें भी वही रूल है और इसमें भी वही रूल है दूसरे वाले में, तो तीसरे में भी वही होना चाहिए। यहाँ 9 जोड़ 21 ये हो जाएगा 30, तो और ये शीर्ष और इसका गुना, आ, ये मान ले रहे हैं x है तो ये भी होना चाहिए तीस। इस तरह से x का मान हमको निकल गया पाँच, यानी ये बीच में कितना होना चाहिए पाँच। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर वन सही है। क्वेश्चन नंबर 86, यदि छः चार वाई आठ ठीक ठीक तीन द्वारा विभाजित होता है तो y का न्यूनतम मान है। ये विभाज्यता के नियम पर आधारित है। तो तीन से विभाजित होने के लिए किसी संख्या को इसकी जांच क्या है, तो इसे मैं याद दिला दूं, कोई भी संख्या तीन से विभाजित होगी यदि उसके अंकों का योग तीन से विभाजित हो। तो हम इसके अंकों को जोड़ते हैं, छह और चार दस और आठ अट्ठारह। तो यहां y में हम न्यूनतम क्या बैठा सकते हैं कि तीन से विभाजित हो? शून्य। अगर यहां शून्य बैठा दें तो ये तो अट्ठारह हो ही रहा है और ये तीन से विभाजित हो रहा है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर वन सही है। क्वेश्चन नंबर 87, यहां देखिए वृत्त दिया हुआ है, उसमें चारों ओर दो तीन चार छह है और बीच में साठ है, और दूसरे में एक पांच दो चार है और बीच में अड़तालीस है, और तीसरे में वृत्त के चारों ओर चार तीन एक दो है और बीच में क्वेश्चन मार्क है। तो बीच में क्या होगा ये बताना है। अब इसमें देखना होगा कि ये कौन सा रूल फॉलो कर रहा है, किस रूल से ये बनाया गया है। तो ये पहला जो वृत्त है, तो यहां हम देख रहे हैं कि इसे हम जोड़ते हैं दो जोड़ चार जोड़ छः जोड़ तीन, तो ये आता है दो और चार छः और छः बारह और तीन पंद्रह, और इसे हम चार से गुना कर दें तो ये हो जाता है साठ। अब देखेंगे क्या यही नियम दूसरे में भी हो रहा है, तो इसे हम आ, चेक करके देखते हैं। एक जोड़ दो जोड़ चार जोड़ पाँच, आ, ये हो गया एक दो तीन चार सात पाँच बारह गुना चार बराबर अड़तालीस।
हम देख रहे हैं कि इन दोनों वृत्तों में एक ही नियम लागू हो रहा है, तो निश्चित रूप से ये रूल हमने पकड़ लिया है। अब तीसरे में भी यही रूल लागू होगा। तो ये होगा चार जोड़ दो जोड़ एक जोड़ तीन, तो ये हो जा रहा है चार और दो छः, एक सात और तीन दस, और इसे चार से गुना करेंगे तो चालीस। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए? चालीस, फोर्टी। तो ये ऑप्शन नंबर वन सही है। क्वेश्चन नंबर 88, यहां एक समद्विबाहु त्रिभुज की आधार भुजा 6 सेंटीमीटर तथा इसकी परिमाप 16 सेंटीमीटर है। प्रत्येक बराबर भुजा की लंबाई है। तो मान लेते हैं कि ये हमारा समद्विबाहु त्रिभुज है, आइसोसेलीस ट्रायंगल। ये है ए, नाम भी दे देते हैं बी सी। तो समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है कि दो भुजाएं बराबर होती हैं, तो ये भुजा और ये भुजा बराबर है, और इसका आधार जो बेस है वो दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर और इसकी परिमाप 16 सेंटीमीटर। परिमाप अर्थात तीनों भुजाओं का योग। मान लेते हैं ये x है, ये x है, तो इसका अर्थ ये हो गया x plus x plus छः बराबर सोलह, इसलिए two x plus six is equal to सोलह, इसलिए x is equal to सोलह घटाओ छः यानी दस बटा दो अर्थात पाँच। तो x का मान हमारा क्या आ जा रहा है? पाँच, यानी बराबर जो प्रत्येक बराबर भुजा की लंबाई क्या है? पाँच सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 89, देखिए एक यहाँ आयत दिया हुआ है और इसके वर्टिकली है चार भागों में बांटा गया है और हॉरिजॉन्टली तीन भागों में है। तो पहला जो रो है इसमें एक दो चार उनचास, दूसरा में तीन पाँच सात दो सौ पच्चीस, चार छः आठ और यहाँ क्वेश्चन मार्क। इस तरह के प्रश्नों में आपको आ, आपकी जो दृष्टि होनी चाहिए बहुत शार्प होनी चाहिए। आप इसे देखकर पता लगाने की कोशिश करें कि ये किस रूल से ये संख्याएं यहां भरी गई हैं।
तो आप देखें, यहाँ पहले एक बार इसको जोड़ के देखते हैं, एक दो, एक और दो तीन और चार सात, और यहाँ पर उनचास आ रहा है। तो सात और उनचास में क्या रिलेशन है? सात का वर्ग करते हैं तो हमारा उनचास आ जाता है। अब दूसरा वाला रो देखते हैं, तीन पाँच आठ और सात पंद्रह, और यहाँ दो सौ पच्चीस है। तो इसमें क्या रिलेशन है? पंद्रह का अगर हम वर्ग करते हैं तो दो सौ पच्चीस आता है। तो देखिए ये नियम भी हमें पता चल गया। तो तीसरे में भी यही नियम लागू होगा, चार जोड़ छः दस और आठ अट्ठारह। तो अट्ठारह का जब हम वर्ग करेंगे तो कितना आता है हमारा तीन सौ चौबीस। तो ये पहला वाला ऑप्शन हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी, देखिए ये अनुपात से रिलेटेड और समीकरण से रिलेटेड प्रश्न है। ए तथा बी की आयु का अनुपात पांच अनुपात सात है। आज से चार साल बाद उनकी आयु का अनुपात तीन दशमलव तीन अनुपात चार होगा, तो बी की वर्तमान आयु है। तो इस तरह के प्रश्नों में हम इस तरह से मान लेते हैं कि ए की आयु जो वर्तमान आयु है फाइव एक्स, बी की वर्तमान आयु सेवन एक्स, तो चार साल बाद इनकी आयु क्या होगी? चार साल बाद, तो ए की आयु चार साल के बाद कितनी होगी? चार वर्ष ज्यादा होगी। अभी फाइव एक्स है तो चार साल बाद फाइव एक्स प्लस फोर, और यहां पर लिख रहे हैं, इधर लिखते हैं, और बी की आयु कितनी होगी? सेवन एक्स प्लस फोर, और अभी सेवन एक्स है तो चार साल बाद सेवन एक्स प्लस फोर हो जाएगी। अब इसके बाद जो शर्त दिया गया है चार साल बाद क्या होगा, तीन अनुपात चार में इसका हो जाएगा। तो इसका अर्थ यह है कि ये five x plus four by seven x plus four is equal to तीन अनुपात चार यानी तीन बटा चार। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ये हो जाएगा बीस एक्स प्लस सोलह तिरछा गुना बराबर, ये इससे इसका गुना होगा इक्कीस एक्स प्लस बारह। हाँ, तीन से सात को किए इक्कीस, इक्कीस एक्स आ गया और तीन से चार को किए बारह। तो इसके इसे जब हम हल करेंगे तो इक्कीस एक्स को इधर लाएंगे तो ये बीस घटाओ इक्कीस हो जाएगा, बीस एक्स घटाओ इक्कीस, इक्कीस एक्स, और इधर बारह घटाओ सोलह, तो ये हो जाएगा minus x equal to minus four, अर्थात एक्स इक्वल टू फोर। तो हमें बी का वर्तमान आयु निकालना है ना, बी की वर्तमान आयु यहां सेवन एक्स है, अर्थात बी की जो आयु होगी वर्तमान सेवन एक्स बराबर सेवन इंटू एक्स का मान हमारा चार निकला है, सेवन इंटू फोर, ये अट्ठाईस वर्ष, ट्वेंटी एट। तो ये ऑप्शन नंबर टू हमारा सही है, ट्वेंटी एट ईयर्स। आशा है कि ये जो प्रश्न का हल हमने प्रस्तुत किया, जिस तरह से हमने व्याख्या किया, वो आपको पसंद आया होगा, आपको समझ में आया होगा। 2020, 2021-22 के एनएमएस एनएमएस जो परीक्षा थी उसके मेंटल एबिलिटी का हमने छः वीडियो में नब्बे प्रश्नों को हल किया है। ये छठा वीडियो था। आप चैनल सब्सक्राइब करके और सारे वीडियो को देख सकते हैं। इसकी प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो आपको सभी वीडियो इसके मिल जाएंगे और प्रश्न संख्या एक से लेके नब्बे तक का हल मिल जाएगा। जो छात्र छात्रा इस वर्ष या आने वाले वर्षों में आ, ये राष्ट्रीय साधन सह मेधा छात्रवृत्ति देना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी स्टेट का हो, सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही ये उन सभी परीक्षाओं जिसमें कि मेंटल एबिलिटी के प्रश्न आते हैं, उन सभी के लिए ये काफ़ी उपयोगी है। धन्यवाद।